Hello everyone and welcome back to my channel Fashion Funda with Poo. मैं हूं पूजा। आई होप आप सब लोग एकदम ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। तो आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूं कि वीकली आप अपनी skin और हेयर का कैसे ख्याल रख सकते हैं। तो मैंने अपने बालों में हेयर ऑयल कर लिया है, आप भी अपने पसंद का कोई भी हेयर ऑयल यूज़ कर सकते हैं जो आपके बालों को सूट करता हो। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी ये मसाज ब्रश। तो मैंने ये रिसेंटली ऑर्डर किया था और काफ़ी ज़्यादा अच्छा मुझे इसको यूज़ करके लगा है। तो ये हेड मसाज ब्रश क्या करता है, हमारे स्कैल्प पे बहुत अच्छे से मसाज करता है। आप जब इसे मसाज करेंगे ना तो आपको बहुत अच्छी फीलिंग आएगी, बहुत रिलैक्स्ड फील होगा। और ये क्या करता है, हमारे ब्लड सर्कुलेशन को भी इम्प्रूव करता है। जब ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव हो जाता है हमारे हेड का, तो हमारी जो हेयर फॉल हो रही है उसमें बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आती है, हेयर फॉल को कम कर देता है, बहुत अच्छे से बालों को आपके सॉफ्ट और सिल्की बनाता है। अगर आप ऑयल लगाते हैं और ऑयल लगाने के बाद इसे मसाज करेंगे तो आपका मतलब हेयर ऑयल और अच्छे से आपके स्कैल्प में अब्सॉर्ब होगा, जिससे आपके बाल थोड़ा सा अच्छे हो जाएंगे और जो फ्रीजी रहते हैं ना वो भी बहुत कम हो जाएंगे। तो हेड मसाज करने के बाद मैं अपने बालों को अब डिटैंगल करूँगी। डिटैंगल करने के लिए ना मैं यूज़ करूँगी ये नीम कोम। तो ये नीम की लकड़ियों से बना हुआ कोम है। अगर आपके पास नहीं है तो आप कोई भी वाइड जो मोटे कंघे होते हैं ना उससे आप अपने बालों को डिटैंगल करिए, जिससे आपका हेयर फॉल नहीं होगा। तो नीम का जो है ये नीम का जो बना हुआ कोम है, ये हमारे बालों में ना बहुत अच्छे से डिटैंगल कर देता है और बालों के हेयर फॉल को भी ये रोकता है। तो हेयर फॉल अगर आपको बहुत कम करनी है तो आप लकड़ी का कोम यूज़ करिए, वो ज़्यादा बेटर होता है इंस्टेड ऑफ प्लास्टिक, क्योंकि प्लास्टिक में फ्रिक्शन होता है जिससे हमारे हेयर फॉल और ज़्यादा होती है। तो मैंने आप यहाँ पे अपनी बालों को चोटी बना ली है। तो चोटी बनाने का ये फ़ायदा होता है ना कि हमारे बाल डैमेज बिल्कुल भी नहीं होते। तो हेयर केयर अब कंप्लीट हो गया है। उसके बाद मैं अपने फेस को अब अच्छे से क्लीन करूँगी। तो क्लीन करने के लिए मैं मिनीसो की कॉटन स्ट्रिप्स यूज़ कर रही हूँ, प्योर कॉटन है, और Miceller water. ये गार्नियर का Miceller water है जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा जेंटल है, आपके मेकअप और डर्ट को बहुत चुटकियों में निकाल देता है और फेस को बहुत अच्छे से क्लीन कर देता है। मैंने सिर्फ मॉइस्चराइज़र और लिप बाम अप्लाई किया हुआ था, तो इसलिए मैं इसको थोड़ा सा यूज़ कर रही हूँ, बट फिर भी आप स्टिल देखेंगे ना कि बहुत ज़्यादा डर्ट वगैरह निकलती है। तो फेस क्लीन करना ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं कि इसने सारी डर्ट निकाल दी है मेरे फेस से। अभी मेरा फेस बहुत ज़्यादा फ्रेश हो गया है। तो उसके बाद अब मैं अपने लिप्स को क्लीन करूँगी, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा मौसम ख़राब हो गया है, लिप्स बहुत ड्राई हो रहे हैं, बहुत चापी हो रहे हैं। तो मैं स्क्रबिंग के लिए यूज़ कर रही हूँ एम कैफ़ीन का ये Lip scrub है, कॉफ़ी स्क्रब है। आपको ऐसा लगेगा ना आप बिल्कुल कॉफ़ी अप्लाई कर रहे हैं। बहुत अच्छे से जेंटल तरीके से आपके सारे डेड skin को निकालता है और आपके लिप्स को ना एकदम मॉइस्चराइज्ड और बटरी सॉफ्ट बना देता है। अगर अगर आपके लिप्स फ्लेकी हैं, बहुत ज़्यादा ड्राई हैं, तो अगर आप लिपस्टिक भी लगाएंगे ना तो वो उतनी अच्छी नहीं लगेगी। तो ये बहुत अच्छे से हमारे लिप्स को क्लीन कर चुका है और बहुत ही ज़्यादा मॉइस्चराइज्ड अभी हो गए मेरे लिप्स। आप देख सकते हैं कि अभी बिल्कुल भी इसमें कोई डेड सेल्स नहीं हैं। अब मैं अपने फेस को ना क्लीन करने के लिए यूज़ करूँगी Facewash. तो ये सिंपल से Facewash बहुत ही अच्छा है, ये बहुत ही ज़्यादा जेंटल तरीके से आपके फेस को क्लीन करता है। ये मैंने नायका से परचेज़ किया था, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अगर आप चाहें तो ये Facewash मंगा सकते हैं। अगर आपकी कोई भी skin टाइप हो, ड्राई हो, नॉर्मल हो या फिर आपका skin टाइप सेंसिटिव भी है, तो ये बहुत अच्छे से वर्क करता है। ये सोप फ्री फार्मूला है इस Facewash का, तो आपके skin को बिल्कुल भी इरिटेट नहीं करेगा और आपके skin के पीएच लेवल को भी मेंटेन करेगा ये। तो एक चीज़ आपको बहुत ज़्यादा ध्यान में रखनी है कि Facewash कोई भी हो, आपको थर्टी सेकेंड से आगे अपने फेस पर नहीं इसको रखना है। और नोज़ एरिया को आप अच्छे से क्लीन करिए ताकि वाइट हेड्स और ब्लैक हेड्स की अगर प्रॉब्लम है तो वो भी दूर हो जाए। उसके बाद मैं एक फेस टॉवल यूज़ करूँगी अपने फेस को ड्राई करने के लिए। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना कि वो कोई भी तौलिया उठा के जिससे अपने बॉडी को ड्राई करते हैं उसी से अपने फेस को भी वो पोंछ लेते हैं। तो ऐसा आपको नहीं करना है, आपको फेस टॉवल अलग रखना है। तो स्क्रबिंग के लिए ना मैं अपने नोज़ पिन को उतार दूँगी, जिससे मेरे नोज़ पे भी अच्छे से स्क्रबिंग हो जाए, क्योंकि नोज़ पे डेड सेल्स बहुत ज़्यादा रहती हैं। मैं यूज़ करूँगी यहाँ पे सरोस्की का ये एंजाइम स्क्रब। तो ये इंडियाज़ फर्स्ट एंजाइम स्क्रब है जो कि बहुत अच्छे से हमारे डेड सेल्स को निकालता है। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे हमारी ड्राई skin पूरी निकलती है और ये बहुत ही सॉफ्ट बना देता है आपके, मतलब इसको अप्लाई करने के बाद ना आपकी skin बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी क्योंकि सारी डेड सेल्स निकल गई होती हैं। देख सकते हैं कि कितने अच्छे से ये हमारे सारे डेड सेल्स को निकालता है। आपके ये सबसे अच्छी बात है ना कि ये ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स को भी कम्प्लीटली निकाल देता है। अब देखिए कितनी ज़्यादा डेड सेल्स थी और ये बहुत अच्छे से निकाल देता है। इसमें ए एच ए और बी एच ए है जो आपकी skin के पीएच लेवल को मेंटेन करता है और आपकी skin के सारे पिगमेंटेशन को भी हटाता है, हाइपर पिगमेंटेशन ही उसको भी हटाता है। तो यहाँ पे मैंने अपनी skin को वॉश कर लिया है और ट्रस्ट मी बहुत अच्छे से ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स और सारी डेड skin निकल गई है। बहुत ही सॉफ्ट हो गया है मेरा फेस अभी। तो यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी अब Face mask. तो ये Face mask भी सरोस्की का है, तो सरोस्की का स्क्रब और मास्क दोनों हैं। तो ये क्या करता है, दोनों चीज़ ना बिल्कुल आपको लगेगा कि आप अपने फेस, अपने फेस पे ना आपने फेशियल कराया है। बहुत अच्छे से ये आपके, पहली बात तो आपके स्क्र-, स्क्रब से डेड सेल्स निकल जाती हैं और मास्क से आपकी जो फेस पे ना बहुत ज़्यादा हाइपर पिगमेंटेशन है या फिर आपकी skin ना बहुत ज़्यादा ड्राई हो गई है, डैमेज्ड हो गई है, ये बहुत अच्छे से उसको रिपेयर करती है, आपको एकदम बहुत ही अच्छा सा ग्लो देती है। तो ये मास्क ना पूरा रोज़ से बना हुआ है, तो इसको अप्लाई करेंगे ना आपको लगेगा कि आप रोज़ेज़ अप्लाई कर रहे हैं लिटरली। तो आपको इसे ना आधा घंटा अपने फेस पे रखना है। इसमें भी एच ए और बी एच ए है जो आपकी skin को ना ब्राइट बनाता है।
तो अब मेरा फेस एकदम अच्छे से क्लीन हो गया है और सारी डेड सेल्स हट गई हैं। अभी आप देख सकते हैं कि मेरा फेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो गया है, ब्राइट हो गया और नीट एंड क्लीन हो गया है। उसके बाद अब मैं यूज़ करूँगी अपने फेस पर टोनर। तो जो है ये टोनर मामाअर्थ का ग्रीन टी टोनर है, तो ये हमारे पोर्स को एकदम ब्लर कर देता है, पोर्स को बंद कर देता है, जिससे और डर्ट वगैरह उस आपकी skin पे नहीं आती है। मॉइस्चराइज़र के लिए मैं अप्लाई करूँगी ये डॉट एंड का विटामिन सी मॉइस्चराइज़र। मैं अपने पहले भी वीडियो में बता चुकी हूँ, ये बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। आप इसको लगाएंगे ना तो आपको ऐसा लगेगा कि आप ऑरेंज का पल्प लगा रहे हैं लिटरली, और इतनी प्यारी स्मेल है इसकी। मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद आपको इस तरीके से थोड़ा सा मसाज करना अपने फेस पे, ताकि आपका ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव हो, आपकी skin की इलास्टिसिटी इम्प्रूव हो और आपकी skin सॉफ्ट हो जाए और रिंकल फ्री हो जाए। अगर आपको फाइन लाइंस रिंकल्स होने लगे हैं तो आपको रेगुलरली अपने फेस पर मसाज करना चाहिए। आप डेली मॉइस्चराइज़र रात में लगा के ना आप इसको अच्छे से ऐसे ही आप मसाज करिए, जिससे आपके सारे जो है रिंकल्स रिमूव हो जाएं और आपके फेस का ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा हो जाए। इससे आपकी skin ब्राइट हो जाती है और यूथफुल रहती है। लिप्स के लिए मैं यूज़ करूँगी हिमालय का लिप बाम। लिटरली ये आपको दस रुपए का मिलेगा, बट आपको ना ये दो सौ रुपये वाले लिप बाम से ज़्यादा अच्छा ये लगेगा, क्योंकि ये हमारे लिप्स को बहुत जेंटली मॉइस्चराइज़ करता है। और ट्रस्ट मी, मैंने बहुत महंगे लिप बाम यूज़ किए हैं बट उससे कोई भी असर नहीं हुआ है। ब्राइट आँखों के डार्क सर्कल्स के लिए, वैसे तो मुझे डार्क सर्कल्स की प्रॉब्लम नहीं है, बट स्टिल मैं कभी-कभी ये बोटानिकल का हाँ डार्क सर्कल वाला अंडर आई क्रीम यूज़ करती हूँ। बहुत अच्छा है ये भी, तो इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो ये मेरा पूरा skin care कंप्लीट हो गया है, जो कि आपको वीकली करना ही चाहिए। तो मैं आपसे मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.